हाय दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel competitive Gurukul में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं UP police jail warder fireman के क्या रहेंगे expected cut off after answer key answer key आने के बाद Expected_Cutoff क्या जाने के अनुमान है। तो एग्जाम जो आपका हुआ है फ्रेंड्स, दो दिन एग्जाम आपका एग्जाम हुआ है, उन्नीस दिसंबर और बाईस दिसंबर को आपका एग्जाम हुआ है। चार शिफ्टों में हुआ है, दो शिफ्ट आपका उन्नीस दिसंबर और बीस दिसंबर को दो शिफ्ट में एग्जाम हुआ है। एग्जाम का अगर स्टेजेस बात करें तो सबसे पहले रिटन एग्जाम हुआ है आपका, फिर फिजिकल हुआ है, फिर मेडिकल हुआ है, डीवी हुआ है और होगा, फिर आपका मेरिट होगा। तो अभी जो आपका एग्जाम हुआ है रिटन का एग्जाम हुआ है, अगर रिटन में आप क्वालिफाई कर जाते तो आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। एग्जाम का अगर बात करें तो एग्जाम जो हुआ है 150 क्वेश्चंस का एग्जाम था, जिसके लिए 300 मार्क्स आपका गिवन मतलब दिया जाएगा। पर क्वेश्चन आपको दो मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। पर क्वेश्चन क्या था, दो मार्क्स का था। टोटल मार्क्स जो हो गया 300 मार्क्स का एग्जाम था। ईच क्वेश्चन के लिए आपको दो मार्क्स दिया जाएगा और रॉन्ग क्वेश्चन के लिए आपका minus zero point five marks क्या हो जाएगा, डिडक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स तो देखिए नेक्स्ट जो है आपका वैकेंसी का अगर बात करें तो जेल वार्डर का तीन हज़ार छः सौ अड़तीस वैकेंसी, फायरमैन का दो हज़ार पैंसठ वैकेंसी और घुड़सवार का एक सौ दो वैकेंसी है। टोटल फॉर्म फिलअप का अगर बात करें ना दोस्तों तो छः लाख तिरासी हज़ार एक सौ उनासी, अगर कुल बात करें तो सात लाख अप्रॉक्स आपका फॉर्म जो है फिलअप हुआ है। अगर अटेंडेंस का बात कर ले तो अड़तालीस से बावन परसेंट अटेंडेंस था, लोग प्रेजेंट रहे थे। आंसर किया आपका बाईस दिसंबर को आंसर किया आ गया। नॉर्मलाइजेशन भी होगा क्योंकि चार शिफ्टों में एग्जाम था। अब देखिए जो क्वालिफाई कर जाएगा ना फिर उसको क्या किया जाएगा, फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। किसके लिए, फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें आपका मेल के लिए आपका क्या रहेगा, 4.8 किलोमीटर आपका क्या रहेगा, दौड़ रहेगा 25 मिनट में, ठीक है। और फीमेल के लिए जो रहेगा, फीमेल के लिए रहेगा 2.4 किलोमीटर मीन्स 2400 मीटर रहेगा, आपको दौड़ना रहेगा 14 मिनट में। अगर हाइट का बात करें तो मेल का हाइट जो है यूआर के लिए 168 है, ओबीसी और एससी का भी सेम है, ठीक है। और एसटी का जो हाइट है 160 सेंटीमीटर रहेगा। अगर यही बात कर ले अगर फीमेल का तो यूआर का 152 सेंटीमीटर यूआर हो गया, ओबीसी हो गया और एससी जो हो गया इसका 152 सेंटीमीटर और एसटी का अगर बात करें 147 सेंटीमीटर हाइट रिक्वायरमेंट है फिजिकल के लिए। अब हम लोग बात करते हैं कट ऑफ क्या रहने का अनुमान है। तो फ्रेंड देखिए जो एग्जाम हुआ है आप बोल सकते हैं मॉडरेट लेवल के पेपर थे, मॉडरेट लेवल के एग्जाम हुए हैं, बहुत ना ज़्यादा ईजी था, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं था। तो अब बात करेंगे हम लोग क्वेश्चंस के बेसिस पे। अगर आपने मिलाया क्वेश्चन आंसर की मिलाया है, अगर आपके इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं ना तो आपका होने का चांसेस रहेगा। तो अगर बात करें तो 80 से 80 से चौरासी क्वेश्चन अगर आपके सही आ जाएंगे, हो, हो रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होने का चांसेस है। अगर ओबीसी में बात करें तो 75 टू 80 क्वेश्चन अगर आपके सही हो रहे हैं तो आपका होने का चांसेस रहेगा। अगर एससी का बात करें ना तो 70 से 76 के बीच में अगर क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं तो आपका चांसेस रहेगा। एसटी का अगर बात करें तो एसटी में भी आपका लगभग 71 से 74 के बीच में अगर क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होने का चांसेस है। ईडब्ल्यूएस का मैंने नहीं बताया क्योंकि वैकेंसी पुरानी है, उस समय ईडब्ल्यूएस नहीं था, ठीक है। अगर फीमेल का कट ऑफ का बात करें तो फीमेल कट ऑफ में अगर बात करें तो फीमेल में 74 से 79 के बीच में अगर क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं निगेटिव हटा के, तो आपका सही हो जाएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, फिजिकल की तैयारी में लग जाइए। और अगर नेक्स्ट बात करें ओबीसी का तो 70 से आपका 74 के बीच में अगर आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होने का चांस है। एससी का अगर बात करें तो 64 टू 70 क्वेश्चन अगर आपके सही हो रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आप नेक्स्ट फिजिकल की तैयारी में लग सकते हैं। अगर एसटी का बात करें तो एसटी में भी आपका 65 टू 70 ही क्वेश्चन है लगभग, इतना सही हो रहा है तो आपका सिलेक्शन होने का चांस रहेगा। आप फिजिकल की तैयारी में पूरे जोरों शोरों से लग सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आपका UP police jail warder fireman घुड़सवार का Expected Cutoff क्या रहेगा, expected cut off after answer key। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप, आपको अच्छा लगा होगा। हमसे जुड़े रहने के लिए Competitive Gurukul को Subscribe कीजिए और आ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।